नमस्कार दर्शकों, आज की हमारी चर्चा का विषय है कि क्या डॉक्टर जो हैं, जो आपका IVF कर रहे हैं, वो पहले दिन आपके साथ failure की discussion करते हैं कि नहीं। जब भी हम किसी IVF center पे जाते हैं तो हमारे साथ सारा IVF का process discuss होता है। IVF का process discuss होने में जो है सबसे पहले पेशेंट की evaluation होती है, blood test होते हैं, स्कैन होती है, फिर उसके बाद फाइनली हम IVF के खर्चे पे आ जाते हैं। IVF का खर्चा समझा जाता है और फिर उसके बाद ओवरऑल discussion होती है। तो IVF procedure में अगर पहले दिन डॉक्टर आपको failure के बारे में नहीं बता रहे, इसका मतलब है कि वो आपसे कुछ छुपा रहे हैं। जो भी अच्छे कंसल्टेंट होंगे वो हर पेशेंट को IVF के शुरू करने से पहले ही आपको ये जानकारी देंगे कि IVF process fail भी हो सकता है या आपके इस पर्टिकुलर IVF process में कितने चांसेस हैं। बहुत सारे पेशेंट दूसरे पेशेंट को कई बारी देख के आए होते हैं, तो दूसरे पेशेंट्स का कई बारी कम खर्चा हुआ होता है। कुछ पेशेंट्स होते हैं जिनमें हम नेचुरल कंसेप्शंस भी होती हैं तो IVF की ज़रूरत नहीं होती, कुछ पेशेंट्स को IVF की ज़रूरत होती है, तो हर एक पेशेंट का अलग अलग खर्चा होता है। मगर IVF process के पहले दिन सबसे इम्पॉर्टेंट discussion वो दो ही चीज़ें हैं। सबसे पहले कि हमारे इस पर्टिकुलर IVF process में क्या खर्चा होना है, दूसरा कि क्या हमारा जो ये IVF process है इसके कामयाब होने के हमारे केस में कितने परसेंट चांसेस हैं। अगर डॉक्टर आपको failure के बारे में खुल के बताते हैं पहले दिन, तो आप समझ लीजिए कि आपके जो डॉक्टर हैं वो अच्छे हैं। इस चीज़ से डरना नहीं चाहिए, ये बताना ज़रूरी होता है क्योंकि पेशेंट की एक्सपेक्टेशन और उनके जो IVF के सक्सेस रेट हैं कई बारी मैच नहीं करते। कुछ पेशेंट्स IVF ऐसे कराते हैं कि उनको लगता है अब हमने पैसे खर्चे हैं तो हमारे सक्सेस रेट तो होंगे ही, मगर ऐसा ट्रू नहीं है। हर एक पेशेंट के अपने इंडिविजुअल सक्सेस के चांसेस होते हैं और वो सक्सेस के चांसेस हमें पता होने चाहिए IVF process शुरू होने से पहले। तो पैसे खर्चने के अलावा सक्सेस रेट समझने ज़रूरी हैं। दूसरा कि अगर मान लीजिए failure होता है तो डॉक्टर आपको प्लान बी भी बताएं कि अगर आपका इस पर्टिकुलर process में बात नहीं बनती तो फिर आपके लिए क्या-क्या ऑप्शंस हैं। तो ये सारा समझना बहुत बहुत ज़रूरी है first day के ऊपर ही, सो that आप जो है किसी भी process को लेकर नेगेटिव ना रहें, आप जो है आपकी एक्सपेक्टेशंस रियलिस्टिक हों और आप जो है अपनी पूरी through out the journey satisfied रहें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।